मैं हूँ नफीसा खान स्वागत करती हूँ आपका कोश किचन में दोस्तो कोश किचन में आज हम बनाएंगे एक ऐसी चटनी जो की एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर है आईरन से भरपूर है तो चली शुरवात करते हैं और बनाना सीखते हैं ये हल्दी हल्दी ग्रीन चटनी इसे बनानी के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी करम कर लिया है और इस पानी में हम करेंगे ब्लांच पालक को जी हाँ इस पालक की वज़ा से ही ये चटनी हल्दी चटनी कहलाएगी तो ये पानी जैसे ही उबलने लगेगा हम इसमें डालेंगे करीब दो कप पालक पालक बिल्कुल मैंने धो कर साफ कर ली है और इसे काटा नहीं है आपको भी काटने की जरूरत नहीं है अब पालक को करीब हम एक मिनट के लिए इस पानी में बलांच कर लेंगे इस चीज का खयाल रखेगा कि कभी अगर आप पालक की चटनी बनाते हैं तो कभी भी उसे कच्चा इस्तमाल ना करें क्योंकि इस तरह बलांच करने से उसमें जो भी गंदगी होती है इंप्यूरिटीज होती हैं वो सारी साफ हो जाती है तो अभी हमने पालक को बलांच कर लिया है इसको आहिस्ता से किसी चमच या फिर चमटे की मदद से हम बाहर निकाल लेंगे और अब इसे ठंडा कर लेंगे अब इसके बाद हम एक पैन को फिर से गर्म करेंगे इसमें डालेंगे करीब आठ नौ काले मिर्श के दाने और डालेंगे आधा चमट जीरा आप चाहें तो इसमें हींग का भी इस्तमाल कर सकते हैं हींग का स्वाद भी इस चटनी में काफी अच्छा लगता है पर मैंने यहाँ पर नहीं किया है अब इन दोनों ही चीजों को हम भून लेंगे ये दोनों ही चीजें ना ही सिर्फ हमारी चटनी का स्वाद बढ़ाएंगे बलकि इम्म्यूनिटी को बढ़ाने के लिए पेट की सिहत के लिए भी काफी अच्छी होती है तो अब आप देख सकते हैं जीरा तड़कना शुरू हो गया है और काली मिर्च भी अच्छी तरह से भुन चुकी है अब इसे सीधा सीधा हम एक जार में शिफ्ट करेंगे इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें करीब एक चम्मचद रग कटा हुआ साथ ही डालेंगे 4-5 हरी मिर्च या जितनी आपको मिर्च स्वातने पसंद हो उतनी मिर्च का आप इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसके बाद हम इसी तरह इसको ग्राइंड कर लेंगे इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे क्योंकि अगर हमने इसमें पानी डाल दिया दही डाल दिया, तो इसे क्या होगा, ये जो चीजें हैं, जो बहुत कम मात्रा में हैं, ये ग्राइंड नहीं हो पाएंगी, अच्छी तरह से पिस नहीं पाएंगी, तो जब भी आप इस तरह की कोई चटनी बनाएं, जो मोटी चीजें होती हैं, जो सक्त चीजें होती हैं, उ तो ऐसे वक्त में तीन चार टुकड़े करके भी डाल सकते हैं साथी हम इसमें शामल कर रहे हैं दो चम्मच हरी धनिया साथी जितना हमने हरी धनिया लिया है उसका आधा हम ले रहे हैं पुदीना यह दोनों चीजें ऑप्शनल है और अगर आप चाहें आपको ना मिले तो ना कर सकते हैं साथी डालेंगे आधा चमच काला नमक साथी लेंगे स्वाद अनुसार नमक नमक हमें कम ही डालना है क्योंकि काला नमक हमने इस्तिमाल कर लिया है अब इन सभी चीजों को एक बार हलका सा ग्राइंड कर लेंगे और अब देख सकते हैं यह सारी चीजें थोड़ तो ऐसे में हम इसमें पानी को शामल नहीं करेंगे बलके इस्तमाल करेंगे दही का तो दही हम ले रहे हैं यहां पर एक से दो चमच और इसे डालने के बाद हम एक बार फिर से ग्राइंड कर लेंगे और देखिए बहुत अच्छी तरह से पिसकर तयार है पालक की चटनी तो स्वाद जरूर लीजेगा उमीद करते हैं आज की यह खास रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर यह रेसिपी पसंद आई है इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें कोश किचन को